कि CBI का जो आदेश हुआ है ममता बनर जी के लिए बहुत बला जटका है और इनकी उल्टी गिंती शुरू हो गई अमनिता शिनहा ने कहा है तो इसका मतलब बहुत बड़ी बात उन्होंने ये भी बोला है लक्त पात अगर जाली रहे तो मतदान को तुरंत लोग दिया जाना चाहिए इसका मतलब बहुत सक्त है ये वास्तों में आपको बताना है कि ममता बनर जी में अगर थोड़ी सी भी गै है तो इनको तुरंत इस्तिफा दे देना चाहिए और उन्होंने यह भी कहा है कि एक पंचाय चुनाओं पे हिंसा का लाज यह सर्म की बात है मतलब अगर जस्टेस कह दे तो इसका मतलब वहां के मतदाताओं को सोचना चाहिए एक मिस्टर जस्टर हाई कोड के कह रहे हैं बंगाल में दलतों के साथ सबसे ज़्यादा अत्याचार ओड़ा अब वहां पे दलिज जो है एक जुट मालूम किसके साथ है बीजेपिक साथ हकीकत यह कि मतवा संप्रदाय पूरा पूरा बीजेपिक साथ CBI जांच दे दी गई है आपको बताना CBI जांच के इतने वीडियो वो है कि ममता बनर जी का एक तो पतन निश्चित है आप इन नोट कर लिजे हम भविस बकता नहीं मगर यह पूरे राजनेत्रिक उसके हिसाब से देख करके बताना किसी भी कीमत में ममता अब रिपीट नह वाले वो अपने ही मतदाताओं को निरास कर नहीं तीसरी बात है CBI जहां चाहे हो गई इनके उपत तमाम जाचे अब सेक का भी आखडी जो है सलाकों के पीछे जाएगा जो नाम है लिस्ट से गायब है डॉक्यमेंट्स में भी गड़वड़ी का मामला सामने आया है अधिकारियों पर डॉक्यमेंट्स हेर फेर के आरोप लगाए गई हैं जिसके बाद इस पूरे मामले की CBI जाच के आदेश कलकता हाई कोट द्वारा दिये गई हैं तो ऐसे में इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौझूद है वरिष्ट पत्रकार अजय पत्रकार जी सर आपका स्वागत है हमारे चैनल में तो सर इस वक्त पश्चिम बंगाल में बैक टू बैक ममताब एनरजी को जटके लग रहे हैं पहले जो है सुप्रीम कोट और इसके बाद अब हाई कोट ने इस पूरे हिंसा के मामले में जो है अब जाच के आदेश दे दिया है सीवेश करेगी क्या कहें अब देखें ऐसा है कि सीवेश का जो आदेश हुआ है ममता बनरजी के लिए बहुत बड़ा जटका है और इनकी उल्टी गिंती शुरू हो गई बेंगौल का एक कल्चर बताते हैं, हकीकत है जो देश आजाद हुआ है, अगर आप वहाँ जाके गाना लगा दें, सावर मती के पूतों तूने कर दिया कमार तो बंगाली तुरंद कैसेट फेक देता है। कि आप बोट डालने के बाद दुबारा डालने, और आलू भी दिये जाते थे, तो किसी बच्चों को लेकर आओ जोले में दूर से पकड़े रहो आलू, आलू को मतलब होता था बं। वहाँ के बच्चा-बच्चा बं बना हिंदूस्तान के कल्चर में पहले बं नहीं चलते चाकु छुणिया चलती थी, यहां सब जगे बं वहीं से आया, तो आपको उताने वहाँ पे इलक्षन में यह सब चीजें बहुत थी, ममता बनर जी ने क्या किया इसको टोटल इस ग्रूप को अपने उस पे कल लिया, अब वो इतना ज्यादा बढ़ गया है कि आप नहीं द रिट्टी भी कभी डायरेट गोली किसी भी सूरत पर नहीं चलाती, या तो नीचे मारती हो, मगर जब देख रहे हैं कि छोटे-चोटे बं चलना इसके पहले भी, एक लिमिट क्रॉस हो गई थी, इतनी ज्यादा हिंसा हो गई थी, पंचाय चुनाओं पे जो बहुत छोटे इस तरह को चुनाओं, लोग सभाम क्या पोजिशन, इसके पहले भी हुआ था है, लोग सभाम में उन्हों कम चले, इस समय जो थे पंचाय चुनाओं में एक रियल्सर हो रहा था, दूसी बात उधर क्या था, कि टीमसी के कारकरताओं का था, कि अगर इस रियल्सर में हमने इन लोगों को डडा धमका लिया, इनके बोर्ड नहीं पड़ने दिये, आखीकत यह कि नामांकन उन्होंने कई लोगों का होने नहीं दिया, जूसई पार्ट, सबस्यादा नामंकन तर्मूल का अंग्रेश ने किया, उसके बाद बीजेपी न किया, मगर बीजेपी के नामं लगा हुआ है ये न लगे जो सस्थबल है उसके लिए ही कोड ने आदेश कर दिया कोड ने ये आदेश किया कि नहीं लगेगा तो ये एक सकपकाग है चुकि अपने फोर्से और अपने गुंडों इनके साथ क्या है उनकी लोकल पुलिस के साथ में गुंडे भी डेस पहने कर ख़ले हुए अब वह सब अपरेट करते हैं वहां के जो पाड़ा के वो है अब फाड़ी के तो फाड़ी वास्तों में वहाँ जो चलाते है rented वह उनक थो हब बैट के करती है तो यह सब देख रहे थे और यहां पर आप यह समझ लीजें कोर्ट ने कह दिया और ने भी जश्टेर अमरिता शिनहा ने कहा है तो इसका मतलब बहुत बड़ी बात उन्होंने यह भी बोला है लक्त पात अगर जाली रहे तो मतदान को तुरंत लोग दिया ज चाहिए इसका मतलब बहुत सक्त है यह वास्तों में आपको बताना है कि ममता बनर जी में अगर थोड़ी सी भी गैरत है तो इनको तुरंत इस्तिफा दे देना चाहिए यही ममता बनर जी उस पे आरोब लगाती थी बामपंतियों पर और आज ममता बनर जी ने यह काम थोक पर कर लिया पहले तो बहुत चोटे लेविल पता आज तो बड़ी बड़ी फैक्टियां ठाइप की बन गई वहाँ पे और उनके यही बज़े है कि खुले आम मीटिंग बोद ले रहे हैं एसीपी की जो मीटिंग है वो त्रमूल का अंग्रेस का चोटा सा कारकरता ले रहा और उन्होंने यह भी काहा है कि एक पंचाय चुनाओं पे हिंसा का लाज यह सर्म की बात है मतलब अगर जस्टिस कहए दे तो इसका मतलब वहां के मतदाताओं को सोचना चाहिए एक और्रिब्ल मिस्टर जस्टिस हाई कोड के कह रहे हैं तो दूसी बात उन्होंने तारीक इनको दे दिये दूसरी तारीक के लिए और उन्होंने उससे ज्यादा बुरी बात है वहां मिदनेपुर बरसायत और बैरकपुर बैरकपुर के अलावा पल्टा और वह नौर्थ में वहां क्या नौर्थ में एक तरफा बीजेपी इसके पहले बीजेपी जीत के पूरे कलकट में, सेंटर कलकटा में, 24 पलगना में, हावला में, उदर दमदम के उदर भी बहुत ज्यादा हिंसा हुई है और सबसे बड़ी बात उनके पाई इतनी तादाद में अगने आस्तना है बंब अगयरा वहां फट जाने अभी क्या हुआ है कि वहां पर कि जब फोर्स गया है त तो वहां पर काफी समय से उनकी सरकार है उसके बाद भी पंचायद चुनाओं से पहले इस तरीके की हिंसा के पिछे का क्या का रन है जब उनकी ग्राउंड पर मजबूत पकड़ने चेहीं, तीन बार की सरकार एशके बाबजुदch इस तरीके की हिंसा, ढराना धमकाना देखिए आपको बताने उनको चुके एश्टा लोग मिल गए बंगलादेश के आई हुए रोहिगा लोग काफी बिल गए अभी क्या हुआ है फोर्स ने आज रात को वहां काफी लोगों को घेरा उसमें रोहिग गया थे उन्होंने बिलकुल रेड हंडर कर लिया तो मंगर य देखिए एपने ने तक और पुलिस ने अभी तक जो आगरा वहां का सवाला उसने अभी तक डायरेक गोली नहीं चलाई टायरेक गोली इसके पहले भी नहीं चलाई थे उनके ऊपर पथराओ किया जा रहा हिसके उनको बंब फेका जा रहा है इसके लाबां जो सबसे अब वहाँ पर दलिज जो है एक जुट मालूम किसके साथ है बीजे पिक साथ हकीकत यह कि मतुआ संप्रदाय पूरा पूरा बीजे पिक साथ और यह अब सेक के सारे पर चुन-चुन के पुलिस दलतों को इलक्सन में सब कर लगी इसलिए दलिज जो है वो नामंकन नहीं कर प है आप नोट कर लिजे हम भविस बकता नहीं मगर यह पूरे राजनेत्रिक उसके हिसाब से देख करके बताने किसी भी कीमत में ममता अब रिपीट नहीं होगी तीन बार से ज्यादा कोई रिपीट होने की सवाल है उनके खिलाब इतना ज्यादा माहोल है वो अपने ही मतदा करताओं को निरास कर नहीं तीसरी बात है सी बी आई जहां चाह हो गई इनके उपर तमाम जाचे अब सेक का भी आखडी जो है सलाकों का पीछे जाएगा और ममता बनर जी का भी आपको बताने कि निश्चित तौल पर ममता बनर जी मुक मंतरी नहीं रहेंगी मगर सरकार के मुश्किले बढ़ाएगी ही और साथी साथ उन्हें ने भी कहा है कि कहीं ना कहीं वो ग्राउंड अपना खो रही है पंचाइट चुनाव से पहले और यहीं कारण है कि इतनी ज्यादा उनके अदर बोकलाहार देखने क्लों मेर रही है और इस तरीके से वॉयलेंस क कि आ जा रहा है तो ऐसे मैं आपने चर्चा पूरी सुरिया और इस पर अब आपकी जो रहा हो कमें सेक्शन में कॉमेंट करके हमें जरू साजा करिएगा थन्यवाद